पुलिस से मिली जानकारी का नुसार साइना ने भाई राकेश कार्टवे की हत्या 9 अपरेल को करने के बाद उसकी लाश के टुकड़े अलग लग जगों पर फेक दिये थे इस संगीन आरोप में चालों को आरोपी बनाया गया था शाइना काटवे करनर अविनेत्री हैं लेकिन उन्होंने इस फिल्म से डेवियो किया था और अब तक कितनी फिल्मों में काम किया यह सब हम आपको बताने जा रहे हैं शाइना काटवे का जन 26 दिसंबर 1988 को हुबली में हुआ था और अभी उनकी 32 साल है शाइना ने हुबली में ही अपनी शिक्षा दिक्षा पूरी किया उसके बाद उन्होंने फिल्मों की दुनिया में कदम रखा शाइना कंणर फिल्म अभी नेत्री हैं उन्होंने अच साल 2018 में निर्देशक राग वंका प्रभू द्वारा निर्देशित फिल्म एकम क्रेमन जीवन से डेब्यो किया था इन दिनों शाइना अपने आने वाली फिल्म उंडु घंटया कांठे का प्रमोट कर रही थी शाइना का अब तक फिल्मी करियर कुछ खास नहीं रहा है उन्होंने अब तक कुछी फिल्मों में काम किया है तो एक्टर्स की लव लाइफ के बात करें तो उनका बॉइफ्रेंड नियाज एहमत कटियार है जो की हत्या के मामले में आरोपी है चाइना शोचल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती है उनकी इस्टाग्राम पर अच्छी खासी फैन फोलोईंग है हाली में शानिया काटवे ने लोक्त में अपनी तस्वीर इंस्टागाम पर शेयर की थी जिस पर उनके फैन्स ने अपनी प्रतिकिरिया दी थी क्या गयना आपको एक्टर्स सान्या काटवे के बार में कमेंट्स करके रताई लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहें बिगी स्क्रीन